रानाफ काच्छ दे कंडे वस्यावया एक पूरा पिस्रया पुराना शहर लखपत जिड़ा की किसी जमाने विच एक बंदरगा यानि की पोर्ट सिटी होया करदा सीगा अज एक कोस टाउन यानि की पूतिया शहर दे नाते जाने आ जानता है ते आते आज सनवास थे कुछ इमारता पुरानिया आजबी ख्लोतिया ने डिड़ी की खंडर बाण चुक्या ने ऐस दरगानों पीर कमाल खांदी दरगा दे ना तो जानेया जान्दा हैगा ऐसा आख्या जान्दा हैगा कि पीर सा मानवी बन दरगा दे नजदीक कोखलिया गाउंदे विच रंदे सी गे उन्हाने एक च्छाह जायर कीती सी की मरन तो बाद उन्हादी समाधी ऐस लखपत विची बढ़े अज उन्हादी ऐस दरगा नू पठान समझधायदा एक परवार उदी देखबाल करता है ऐसा सानू थे लोगाने दस्या जिस गुमबद नुमा इमारत नू आप यी देख रहे हो उसनू पीर गौश मुहमद दा मखबरा ख्या जानता है ऐस मखबरे नू कूबो टूम दे नामते भी जाने आ जानता है जिनू पीर गौश मुहमद ने एक तलाब दे नाल बनवाया सी यह तलाब साधारन तलाब नहीं है जिड़ा की हुन्सुक चुक्या है लोगा दा मनना सी अधे अंदर एक दैविक शक्ती होंदी सी ते अथे अधे पानी पीर नाल लोगा दे कश्ट दूर हो जाया करते सी मगमरे दी जडी आर्किटेक्ट्चर है वह ब्लैक कलरदे नाल मिक्स करके बणाविया है ते बहुती सुन्दट ते बहुती चंगा देखनों मिलता है गा यह ते लोकल लोगां दा कहना है खिए उस जमाने देंदर लोगां दे रूह साफ होया कर्दी सी ते नजर पाक होया कर पहली दफ़ा मिला यहां पर आगे 700 से 800 साल पुराना इतिहास जब आप देखते हैं वो पुरानी बिल्डिंगें ऐसा लगता है कि जैसे वो कल की बात हो जिस जगह पर हम खड़े हैं इसका नाम है अकबानी महल और यहां पर एक पर्लिमेंट हाउस और एक कस्टम हाउस और न सम्रद ते प्रभावशाली परवार सी ऐस अगबानी परवार दे बारे विच इकावत मश्यूर है जिडे की स्थानी लोग केंदेने अपनी जबान दे अंदर या तो अल्ला जो आस्रा या तो अगबानी जो जिदा अर्थ हैगा कि या ते पगवान दा आस्रा है या सम्रादी मदद करन मास्ते मुश्किल समय दे अंदर सामने आंदा है लगपत दे सब तो तनी ते उदार परवारा में चो एक ओ अगबारी परवार एस कारदा मालक सी जिनुहुन अगबारी महल देना तो जाने आ जानदा सी का तुसी वेख सकते हैगेो कि या खंडर रूप करते सी के उस जमाने दे अंदर पाटिया प्रवार बहुत ही प्रवावशारी प्रवार सी गा ते ऐस स्थान दे उत्ते जड़े लोग अपना कस्टम क्लिरंस करा नमस्ते आंदे सी ते उन्हादे डिस्प्यूट्स नूँ या उन्हादी परशानिया नूँ हल करनवास थे आए पार्लेमेंट हाउस बनाया गया सी गा जिदे अंदर पाटिया फैमली उन्हादे सारे पेपर वर्क कर दी सी ते उन्हादा ते कस्टम हाउस जंदर जिड़ा स्ताल मिल सी गा उन्हादा काम कर दी सी ऐसा लोग दस देने आए पुरानी बिल्डिंग जिसनों आप जी देख रहे हैं गयो एसनों कस्टम हाउस देनाते जाने आ जानता है गा बंदरगाह हो देनाते एथे देश विदेशा तो समान उतरया करदा सी गा जिड़ी की कस्टम जूटी देनावास दे ऐस्थान बनाया गया सी गा एथे पुराने समय देंदर जे थे अधिकारी होंदे सी ओ बैठते सी गे ते लोग एथे आके अपनी कस्टम ड्यूटी पे एकाया करते सी गे एथों मालदा डिस्टिपूशन जेड़ा की समानबला आंदा सी गा तो मैं ठीदर जेड़ार साज़णे जींदर एथे ए्थे लोग अपने समान ले आउट आणना सी गा वो थे लेके आंदे सी ये ते एतों ही लोड करके उसमान लेके जाया करदे सी ऐसा सानू इत्यास तो पता लगया तोन नानक तेरी बटी कमाई गुर्दवारा लगपज साब दे असल लिते हास दी खोज कर दे कर दे हुनसी आप उजे आगया हैं उस्थान दे होते गुर्द ने की उदासी प्रुबारा दे विर तो हम देने ते अफिक आनली पुष्ट है ति उन्हाने ही गुदाल लाकपच साह striving दा परातन्स थांस्नीघ कर अँप नए पंते ठोलतरी पुजा उदासी संपर्दाया दे सामना किती जांदी सी उते महानादा सुरूपी सी उपरांत कुछ समय पहले एस्थाम एनाने हैंड़ोवर कीता गुर्द्वारा सामनू क्योंकि यह थे वनादी खुनावामी पगिया सी ते एथे गुर्णानादीव दे आंदा एते आस्वी और उनको यह वोमी लगपत के जाओ जलाले में बहुत आद्यात्मीक और सुंदर लगी और नारांसार तीर्चर से होके इन्होंने लगपत को पसंद किया तो यहां पर कच्छी मिटी का जोंपड़ा उसमें शिव बक्ति गयतरी और गुरु बक्ति गुरु नानक देव जी यहां पर तीन उदाशियों के स्थान ती एक टिक्या वाला उबद पूरा ना जहां से गुरु नानक देव जी की खाना इधर रखी गई गई तो पड़े जो टिक्या वाना स्थान था तो वहां पर पर खड़े ख़ए उस्थापिति ती वह जरजरी तो हो गया एक बीच मे आता है शिंदियों का वह एक मनकानी परिवार करके इस थान पर आई कम से कम 200 साल और उससे पहले वहां पर पड़ी रही उससान ने ऐसे पड़ी रही पूजा हो थी तो जो सत्संग किया था तो वह पूरा ना अभी बताए कि गुरु नानक देव जी कर यहां खड़ा थी त तो पांसो साल से गुरु नानक देव जी को उपर हो गया तो गुरु नानक देव जी इस स्थान से हो के का गय ते मक्का मदीना से गया है तो यहां से गया है मगर इसका मेरे पास कोई हस लिखित में या उसमें कोई अपने पापड़ा ला और गुरु द्वारा के लिए जम मिंग लिखित में दिया साधे नाल सीगे पाईसाब पाई सुरेश कुमार जी जेड़े की सिंदी समाज नू बिलॉंग कर देने ते उदासी संप्रदाय नू मनन वाले ने अश्थान दी सेवा उनाने परवार ने काफी दश्कांतों कीती ते जिदा आप जी ने ना कोल सारा इतियास चोणिया भी ते समझया भी हमेशा मैं देख्या है कि जिते जिते भी उदासी संप्रताय दे डेरे सीगे बाबा श्री चंद जी दे उना दा इत्यास गुर्णानक देव जी नाल मिलदा है तो थोई सनु प्रेसिस मिले ने सब तो पहले तेना दा बहुत बहुत तान्यवाज जो एना ने अस्थान दी देखरे कीती ते बाबा जी दी जडी स्याप श्री सचे पार्शा गुनानक देव जी जी जडी खणावा सी गया उदी सेवा संबाल कीती गुर्द्वारा साबेच आप जी ने जी दो खणावा साब दे दर्शन कीते उदे अंदर एक खणावा जीडिया ने बाबा श्री चंदी जी जी दे बारे दस्या जन्दा सी गया उएक्चुली बाबा श्री चंदी जी नहीं है गया ओ एना दे जी तरम गुरू ने बाबा कि जड़े जड़े स्थाना ते सानू गुर्णानक देव जी महराज दे ट्रेसिस मिले ते ओ स्थान जड़े उदासी संप्रदायद दे डेरिया ने संभाले सिगे सानू उना नू नाल लेके चलन दी लोड है सानू कटरवाद नू थोड़ा जा पिच्छे रखके जलन दी लोड है मैं ऐस गालनू भी समझना कि दोना दी पूजा पदिती वखरे है जिस करके एना ने बहुत ही स्थान अपना वल काम देता कि एना ने अपनी पूजा पदिती दी जेडी की एथे चलमवी पिंदेने ते होबी चीजा जेडिया ने जेडी की साड़े सिख संप्रदा देव Е्चर देवीच वरजित ने तो एना ने अपना स्थान इकलक बनाया है जिते हले भी अपनी पूजा पदेती एना ने जारी रखी है ते उते पूजा कर देने उदासी डेरे दे छिशे ते गुरुदी परंप्रानू बुख रख देवे तो गुरुदारा साब ने अंदर ऐसा कोई भी चीज नहीं है कि जेडी की वर्जित होए तो थे उदा पालन किता जान्दा होए गुरुदारा साब ने अंदर प्रकाश होंदा है जिसरा आपने देख्या सुकासन होंदा है सुकासन ता कमरा वक्रे बने आवे आएगा